हनोता बांध के विस्थापित ग्रामीणों को दी जाएगी रोजमर्रा जीवन अनुसार सुविधाएं। कुरवाई एसडीएम आरती यादव ने बिसराही ग्राम में ग्रामीणों से सीधा संवाद कर दी गई समझाइश। हनोता बांध डूब क्षेत्र में एसडीएम ने किया शिविर। प्रस्तावित हनोता बांध के स्थापित ग्रामीणों को समस्त अनुमतियों के साथ की गई अनुशंसा, जिसके अंतर्गत स्कूल, अस्पताल, खेल मैदान, सामुदायिक भवन, पेयजल, विद्युत, सड़क, उचित मूल्य दुकान जैसी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। प्रशासन परिवहन खर्चा के लिए 50,000 रुपये देगा। एक वर्ष तक 3,000 प्रतिमाह जीवन भत्ता मिलेगा। नई जमीन खरीदने पर रजिस्ट्री के स्टाम्प ड्यूटी जल संसाधन विभाग द्वारा अदा की जाएगी। मछली पालन, डूब क्षेत्र की कृषि भूमि के पट्टे और अन्य रोजगार उपलब्ध कराए जाएंगे। कृषि भूमि का सरकारी दरों के दुगनी कीमत का मुआवजा वितरण कराया जाएगा। विलंब होने पर 12% अतिरिक्त राशि दी जाएगी। संचित असंचित कृषि भूमि को परिभाषित कर पारदर्शिता के साथ संपूर्ण प्रक्रिया को कुरवाई एसडीएम आरती यादव ने ग्राम बिसराही में धारा 16 के तहत आयोजित शिविर में ग्रामीणों से सीधा संवाद कर समझाइश दी। विदिशा से आशीष सहले की रिपोर्ट।
देखिए, आप सभी को पता है कि पठारी के कुल 19 गांवों में हनौता बांध से संबंधित भूमि अर्जन का प्रकरण चल रहा है। तो आज हम लोगों ने मुख्यतः 3 गांव में बिसराहा, बिसराही और खजूरिया गांव के लोगों से भू अर्जन से संबंधित धारा 16 के अधिनियम के 4 और 5, जिसमें हमें प्रचार प्रसार करना था और लोक सुनवाई का आयोजन करना था। हमें आज मुख्यतः इस मुद्दे पे बात करना था कि जब हम इनको भूमि लेंगे और इनके मकान लेंगे तो जो इनको शिफ्ट करेंगे तो पुनर्व्यवस्थापन की जो नीति है RNR, उससे संबंधित इनको हमें बताना था कि हम कहाँ इनको शिफ्ट करेंगे और क्या-क्या सुविधाएं देंगे। तो मुख्यतः RNR से संबंधित बातें आज इन लोगों से की गई।
क्या मिलेगा?
जैसा कि आप कह रहे हैं कि ये ऐसा पहले से है, तो मैं आपको बता दूं धारा 11 इस चीज़ के बारे में क्लियर है कि जिस दिन भी धारा 11 का प्रकाशन होगा उसके अगले 60 दिन तक, यानी लगभग 2 माह तक पटवारी को खसरों का अपडेशन करने का समय दिया जाता है। तो यदि उस व्यक्ति की रजिस्ट्री के अनुसार सिंचित है परंतु खसरों में असिंचित है तो वो सर्वे करके उनका सिंचित डाल सकता है, जो कि हमारे पटवारियों द्वारा किया भी गया है। वर्तमान में हम इसको मान्य करेंगे कि अभी उसके खसरे में क्या डला है। यदि वह सिंचित है तो हम निश्चित तौर पे सपोर्टिव डॉक्यूमेंट लेकर उसको सिंचित का मुआवजा दिलवाएंगे। यदि आवास उनके जा रहे हैं तो निश्चित तौर पे मिलेगा, परंतु यदि आपका प्रश्न है कि गांव बिल्कुल नहीं डूब रहा और चारों टाइप से वो टापू बन रहा, पानी क्रिएट हो रहा है, तो हम उनको पुल या पुलिया या सड़क बनाकर उनको कनेक्टिविटी देंगे जिससे कि वो निकल सकें। और ये बात हमने अपने RNR में भी रखी है कि हम उनको कनेक्शन दूसरे गांव से ज़रूर देंगे, तो वो ऐसे टापू नहीं बनेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।